केरल में विधानसभा चिनाफ को लेकर सियासी पारा जोर उपर है लेफ्ट अपने किले को बचाने के लिए पूरा जोर लगा रहा है वहीं कॉंग्रिस सांसद राहूल गांधी भी लगातार केरल का दौरा कर कॉंग्रिस के हाथ को ताकत देने की कोशिश में हैं हालंकि कॉंग्रिस ने अभी तक सियम उमीदवार के नाम का एलान नहीं किया है लेकिन बीजेपी जिसका सूबे में सीमीत आधार है उसने सबसे पहले सियम चेहरे पर से परदा हटा दिया जी हां बीजेपी ने किसी और को नहीं बलकि मेट्रो मैन के नाम से मशूर ईश्री ध उर्जाया हुआ है इन राजियों पर भगवा रंग चड़ाने के लिए बीजेपी पूरा दम लगा रही है लेकिन बीजेपी ने केवल एक ही राजमे अब तक सीम पद के उमीदवार के नाम से परदा हटाया है बीजेपी ने केरल के लिए सीम के चेहरे पर सस्पेंस को खत कर दिया है मेट्रो मैन के नाम से मशूर ई श्रीधरन बीजेपी की ओर से केरल में मुख्यमंत्री पद के उमीदवार होंगे जल्द ही बीजेपी की ओर से इसका आपचारिक एलान किया जाएगा केरल बीजेपी के अध्यक्ष के सुरेंदरन का कहना है कि उन्होंने केंद्र नेत्रत उसे अपील की है कि ई श्रीधरन को पार्टी का मुख्यमंत्री उम्मीदवार घोशित कर दिया जाए दरसल बीजेपी मेट्रो मैन पर दाव इसलिए लगाना चाहती है क्योंकि श्रीधरन की छवी एक बेदाग नौकर शाह की रही है साल 2014 के लोकसभा चुनावों स से पहले ई श्रीधरन ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तारीफ करके कहा था कि मोदी देश के सबसे योगिय लीडर्स में से एक हैं और उनके हाथ में देश का भविश्य बहतर हो सकता है ऐसा माना जा रहा है कि ई श्रीधरन ने तभी बीजेपी में जाने का मन बना लिया था बीजेपी में शामिल होने के बाद उन्होंने कहा था कि बीजेपी में जाने का फैसला एक दिन में नहीं किया है मैं राज्व के लिए काम करना चाहता हूं इसलिए बीजेपी में शामिल हो रहा हूं एश्री धरन को साल 2001 में पदमुश्री और साल 2008 में पदमु पैटल भी दिया था उनका स्यासत से कोई नाता नहीं है लेकिन अब उन्होंने कमल को थाम कर सियासी सफर शुरू कर दिया जिनका सहारा लेकर बी जेपी केरल में कमल खिलाने की कोशिश कर रही है अब देखना होगा कि वो इसमें कितनी कामयाब हो पाती है डीबी लाइब की पॉर्ट